हर दिन के मुश्किल भरे काम को आसान बनाने के लिए मैं लेकर आ चुकी हूँ अपनी इस वीडियो में कुछ ऐसे बहुत ही बेहतरीन किचन टिप और ट्रिक। चलिए दोस्तों देखते हैं अपनी इस वीडियो में कुछ अनोखे टिप।
दोस्तों देखिए यहाँ पर मेरे हाथ में है नेल पेंट रिमूवर, जिसे हम नेल पॉलिश लगी हुई जो होती है उसको हम छुटाते हैं। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है ये कॉटन पैड में आता है, बहुत सारा तो लिक्विड में भी आता है। तो मैं यहाँ कॉटन पैड जो नेल पॉलिश रिमूवर होता है उसके बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। देखिए जैसे कि हमारी नेल पॉलिश लगी होती है जो नेल्स पर काम करने की वजह से या फिर कुछ दिन बाद छूट जाती है, थोड़ी बहुत ही बची रहती है, तो उसको छुटाने के लिए हम इस तरह से कॉटन पैड का इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए थोड़ा सा हमने हटाया है, इसके बाद इसको अगर वापस हम इसमें रखेंगे तो इसमें सारा का सारा कलर आ जाएगा जो और भी कॉटन पैड रखे हुए हैं। देख सकते हैं कलर आ गया है तुरंत ही, तो इससे हमारे पूरे कॉटन पैड ख़राब हो जाएंगे। और थोड़ी सी नेल पॉलिश छुड़ाने के लिए हम पूरा एक नेल पॉलिश रिमूवर ख़राब कर देते हैं, तो हमारा जो है ना जल्दी जल्दी ये ख़त्म हो जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए हमने यहाँ चार पांच कॉटन पैड लेकर कैंची से चार पांच टुकड़ों में इसे काट लिया है। अब क्या है, जैसे हमें थोड़ा सा ही नेल पॉलिश छुटाना है, जैसे कम कम लगी होती है तो उसको छुटाने के लिए हमें इस तरह से कटे हुए जो टुकड़े रखे हैं इसी तरह से इसको हम छुटा सकते हैं। अब जो देखिए एक कॉटन पैड हमारा इस तरह से पूरा बेकार हो जाता और ऐसे टुकड़े काट के रख लेंगे तो आपको फटाफट से निकाल कर इस तरह से अपना काम कर लेना है और बढ़िया रहता है इससे। अब इसके बाद देखिए थोड़ा बहुत लगा हुआ है तो उसके लिए भी हम छोटा सा टुकड़ा निकाल कर और अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक है, अच्छा लगे तो आप भी इस तरह से छोटे टुकड़े करके रख सकते हैं जिससे कि ज़्यादा कॉटन पैड ना ख़त्म हो। दोस्तों देखा जाए तो आज के समय में बहुत ही ज़्यादा शरीर में आयरन की कमी हो जाती है, जिसके लिए हम डॉक्टर से दवाइयाँ लेकर खाते हैं। तो आप ना घर पर ही बिना दवाई लिए आयरन की कमी को पूरा कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर लिया है दाल, जो हम रोज़ खाते हैं और कुकर में बनाते हैं तो कुकर लोहे का नहीं होता है, तो आप इस तरह से तवा गरम करके उस पर दाल या सब्जी को इस तरह से डालकर थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ दें, फिर देखना इसमें आयरन अच्छे तरीके से हो जाएगा। क्योंकि तवा लोहे का होता है तो आप इस तरह से करके घर पर ही बिना किसी दिक्कत के आप आयरन की कमी को पूरा कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा सा तरीका है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। रोटियां जब सेकते हैं तो तवा गरम रहता है, तब आप ऐसे कर सकते हैं। दाल हो सब्जी हो तो बहुत ही अच्छा रहता है। चलिए देखते हैं एक और टिप।
देखिए दोस्तों, यहाँ मेरे हाथ में है नेल पॉलिश। तो यहाँ नेल पॉलिश मैं फर्श पर लगा के दिखा रही हूँ। देखा जाए तो बहुत बार ऐसा होता है, बच्चे लोगों से या फिर खुद से ही नेल पॉलिश गिर जाती है फर्श पर तो वो जल्दी से छूटती नहीं है। छुटाने के लिए हमें एक छोटा सा काम करना होगा। देखिए हमने यहाँ नेल पॉलिश पर डाल दिया है नमक। नमक डालने के बाद इसको उंगली से ऐसे रगड़ देंगे, तुरंत ही सारी की सारी नेल पॉलिश नमक में सूख जाती है और फर्श अच्छे से साफ़ हो जाती है। आप देख सकते हैं एक पर मैंने उंगली से रगड़ दिया था छुटाने के लिए, तो वहाँ पर नेल पॉलिश नहीं छूटी है और नमक जो डाला है उसकी वजह से सारी नेल पॉलिश छूट चुकी है। तो इस तरह से करके बहुत ही बढ़िया तरीका है, आप भी एक बार ट्राई करके देखना। बिल्कुल भी वीडियो को फास्ट नहीं किया है, आप देख सकते हैं बस उंगली से रगड़ने पर ही ये सारी नेल पॉलिश छूट जाती है। अगर सूखी नेल पॉलिश हो तो उसको हम नेल पेंट रिमूवर से भी छुटा सकते हैं, लेकिन ये गीली गीली सी होती है, कभी कदार हाथ से छूटकर पूरी शीशी ही टूट जाती है, पूरे नेल पॉलिश फैल जाता है फर्श पर। तो उसके लिए आप ये आइडिया आजमा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया ट्रिक है। दोस्तों जो मसाले के पैकेट होते हैं इस तरह से थोड़ा बहुत बचा रहता है तो देखिए ऐसे ही रख देते हैं, जिसकी वजह से मसाला अंदर का ख़राब हो जाता है। अब इसको हम कैसे रखें कि इसमें का अंदर का मसाला ख़राब ना हो, देखिए अच्छे से इस तरह से मोड़ लेना है। अब इसके बाद में हमारे जो बालों में लगाने के लिए ये टिप टॉप वाली चिमटी होती है, बस इसको लगा देना है। देखिए इसकी सहायता से ये खुलेगा नहीं। पुरानी बेकार चिमटी से मैं एक और चीज़ बनाने वाली हूँ, इसको भी देख लीजिए। देखिए इस तरह से हमने इसको पहले खोल दिया है, इसके बाद यहाँ पर इस तरह से मोड़ देना है। ध्यान से देखिएगा, जिन लोगों के पास चिमटी है उनको पता चल जाएगा कैसे इसको मोड़ना है। ये देखिए इस तरह से हमने इसको मोड़ दिया है। इससे बहुत ही अच्छी सी चीज़ मैं बनाने वाली हूँ। अब देखिए यहाँ पर मैंने लगा दिया है डबल साइड टेप, थोड़ा बड़ा ही लगाना है, अगर छोटा सा टुकड़ा लेंगे तो ये जल्दी से निकल जाएगा। अब इसे दरवाजे की किसी भी साइड में लगा दीजिए। इसके बाद में जो भी घर की चाबियाँ हैं या फिर गाड़ी की चाबी टांगने के लिए बहुत ही छोटी सी चीज़ बनकर तैयार हो जाती है और ज़्यादा वज़न चीज़ नहीं टांग सकते हैं, बस हल्की फुल्की चीज़ यानी कि जैसे चाबी हो गई। तो बहुत ही बढ़िया सा टिप है, अच्छा लगे तो एक बार ट्राई करके देखना।
चलिए दोस्तों एक और
बढ़िया सी टिप मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस तरह से जैसे कि हमारे पास जो पैसे होते हैं, सौ का पचास का नोट हो तो कभी कदार होता है ना कि हम बच्चों को देते हैं पैसे या फिर किसी को भी देना हो, आप शादी ब्याह में भी पैसे देते होंगे तो ऐसे ही सिंपल से नोट पकड़ा देते हैं, तो सभी को पता है पैसा है भाई, रख लेते हैं जेब में। तो देखिए अगर आप उस पैसे को कुछ अच्छे तरीके से बना के देंगे किसी को तो एक बार उस पैसे को कोई देखेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ सौ का नोट लिया है। अब जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ इसी तरह से आपको फोल्डिंग करते जाना है। तो देखिए इस तरह से मैंने फोल्ड कर दिया है। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, फटाफट से आप ढेर सारे पैसे इस तरह से डिज़ाइन करके बना के रख सकते हैं।
आप अपने पॉकेट में भी रख लेंगे तो कोई भी देखेगा तो बोलेगा कैसे आपने बनाया, कितना अच्छा लग रहा है। तो देखिए इस तरह से हमने मोड़ मोड़ कर इस तरह से बना लिया है। अब देखिए वीडियो को मैंने ज़्यादा फास्ट नहीं किया है, वरना आप लोगों को समझ में नहीं आया है कैसे इसको बनाया। तो इस तरह से करके मैंने थोड़ा सा स्लो में ही बनाया है वीडियो को, तो ध्यान से देखिएगा ताकि आपको समझ में आ जाए। और बहुत ही अच्छा तरीका है, बस आप ऐसे करके रख सकते हैं। तो देखिए बहुत ही सुंदर सा ये हार्ट बन गया है। अब इसे आप पॉकेट में रखेंगे या फिर किसी को देंगे तो ज़रूर से ज़रूर आपके पैसे की तारीफ़ होगी कि कुछ अच्छा चीज़ बना के दिया है। दोस्तों ऐसी सैंडल बच्चों की जो होती हैं बहुत ही जल्दी टूट जाती हैं। देखिए कितनी भी अच्छी चीज़ ला के दें, लेकिन बच्चे हैं ना वो जल्दी से उसको ख़राब करके तोड़ देते हैं। अब देखिए यहाँ पर इस सैंडल में क्या है कि एक में हुक लगा हुआ था बांधने के लिए, एक में निकल गया था। तो मैंने सोचा कि इसमें कुछ जुगाड़ लगाया जाए। तो देखिए मेरे पास एक यहाँ पर सेफ्टी पिन है, इसको मैंने यहाँ इस तरह से लगा दिया। तो अब इस तरह से करके हम थोड़ा सा इसको सही कर दिए हैं। कुछ टाइम इसके जो है और इसकी ज़िंदगी बढ़ गई है है ना। बहुत ही बढ़िया सा टिप, अच्छा लगे तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। ऐसी टूटी फूटी चप्पलें पड़ी होती हैं। चलिए देखते हैं एक और बढ़िया सी टिप। इस तरह से जो हमारे घर में बर्तन धोने के लिए स्क्रबर लाते हैं, तो ये देखिए हमने स्क्रबर इसमें का निकाल लिया है। अब बचा है इसका प्लास्टिक, इसको तो लोग फेंक ही देते हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ बहुत ही बढ़िया से ट्रिक, आगे से आप कभी नहीं फेंकेंगे। इस तरह से इसका बड़ा सा ये कटोरा निकल गया है। अब देखिए इसमें मैंने कीली गरम कर कर के इसमें ढेर सारे छेद बना दिए हैं, एकदम पूरा ये छन्नी जैसा बन गया है। तो इसका यूज़ क्या है दोस्तों, बर्तन धोते समय बहुत सारा जूठन बचा होता है बर्तनों में, तो देखिए इस छन्नी को अगर आप बना के रख लेंगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी अच्छी लगे हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। हेल्पफुल लगे वीडियो हमारे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। कमेंट करके बताना आपको वीडियो का कौन सा टिप सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। उम्मीद करती हूँ आपके डेली लाइफ में कहीं ना कहीं ये टिप ज़रूर काम आएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलूँगी एक और नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.